Namaskar doston, कैसे हैं आप? आशा करता हूं कि आप बहुत ही बढ़िया से होंगे। दोस्तों, लगभग 30 से 35% केसेस मेरे पास डेली कब्जियत के आते हैं, कॉन्स्टिपेशन के आते हैं, अपच के आते हैं, डाइजेशन रिलेटेड प्रॉब्लम लेके आते हैं, जैसे कि एसिडिटी की प्रॉब्लम, गैस की समस्या, पेट अच्छे से साफ ना होना, मतलब स्टमक प्रॉब्लम, डाइजेशन प्रॉब्लम लेके आते हैं। दोस्तों, आज मैं आपको Top 2 Homeopathic Syrup बताऊंगा जो कि डाइजेस्टिव सिरप हैं, जो कि डाइजेशन के लिए, आपके लीवर के लिए, आपके स्टमक के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव सिरप है। अगर आपको अपच की समस्या है, अगर आपको भूख नहीं लग रही है, अगर फैटी है लीवर और लीवर में इन्फेक्शन है, या आप थोड़ा सा भी खाना खाते हैं और पेट फूल जाता है, एसिडिटी की प्रॉब्लम होती है, तो आज आप ये वीडियो पूरा देखिएगा। आज आपके लिए Top 2 Homeopathic Syrup जो कि बहुत ही इफ़ेक्टिव है, और ख़ासकर इसलिए क्योंकि मैं, अ, बहुत सारी होम्योपैथी में सिरप आती हैं, अ, गैस, एसिडिटी, डाइजेशन से रिलेटेड, लेकिन जो मैं अपने क्लिनिक में सबसे ज़्यादा प्रिस्क्राइब करता हूँ और जो सबसे ज़्यादा बिकती हैं दवा, दो दवाइयाँ, उनके बारे में जानकारी दे रहा हूँ। तो ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, प्लीज़ ये वीडियो आखिरी तक ज़रूर देखिएगा। मैं डॉक्टर विक्रम, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आप सबसे ये गुजारिश है कि प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिए। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर से दबाएं। मैं ऐसे ही नॉलेजेबल होम्योपैथिक रिलेटेड वीडियोस लाता रहता हूं। मेरा email ID kirtivikramsinghparihar@gmail.com है, वहां पर जाके आप मेल कर सकते हैं, कोई भी समस्या हो आप पूछ सकते हैं। मैं किसी को भी ऑनलाइन अपॉइंटमेंट नहीं देता हूँ, कोई भी ऑनलाइन प्रिस्क्रिप्शन सिस्टम नहीं है और ना ही मैं किसी को मेडिसिन भेजता हूँ। तो प्लीज़ अगर कोई मैसेज सेक्शन में कोई अपना नंबर डाले मेरे नाम से और फेक नंबर, तो बिल्कुल भी फेक है, आपको बिल्कुल कांटेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है। और ये वीडियो प्योरली एजुकेशन पर्पस से है, आप कोई भी मेडिसिन लेने से पहले लोकल होम्योपैथिक डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं। चलिए टॉपिक की तरफ चलते हैं। पहली मेडिसिन है जॉन्डिला। दोस्तों, जॉन्डिला सिरप मेडिसिन कंपनी की आती है और ये सिरप बहुत ही इफेक्टिव है, खासकर अगर भूख नहीं लगती, बच्चों को भूख नहीं लगती, हमारे बुज़ुर्गों को भूख नहीं लगती या आपको भूख नहीं लगती, तो जॉन्डिला सिरप बहुत अच्छी है। फैटी लीवर की कंडीशन में जहाँ पर कुछ भी थोड़ा खाने के बाद पेट फूल जाता है, अपच की समस्या होती है, कॉन्स्टिपेशन की समस्या होती है, तो जॉन्डिला सिरप बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। थोड़ा सा खाए और पेट फूल गया, पेट साफ नहीं हो रहा है अच्छे से, जॉन्डिला यूज़ करें, आपको आराम लगेगा। आईबीएस की कंडीशन में जॉन्डिला बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है और इसका उपयोग लीवर संबंधित समस्याओं में ज़रूर करना चाहिए। जॉन्डिस की कंडीशन में तो ये सबसे लाभकारी, लाभदायक दवा है। अगर आपका बिलीरुबिन नॉर्मल से ज़्यादा है, एसजीपीटी, एसजीओटी बढ़ा हुआ है, इस दवा का उपयोग करने से वो सब कुछ ठीक हो जाता है। जॉन्डिला सिरप बहुत ही अच्छी, बहुत ही इफेक्टिव Homeopathic Medicine का कॉम्बिनेशन है। इसमें क्रेडस है, इसमें चिलिडोनियम है, इसमें चियोनेंथस है, इसमें कालमेघ है, इसमें कैरिका पपाया है और इसमें मायरिका है। ये सभी दवा लीवर और स्टमक को ठीक करती हैं। और जॉन्डिला सिरप को यूज़ कैसे करना है, सबसे पहले बच्चों से शुरुआत करते हैं। तो अगर तीन साल से बड़े बच्चे हैं और पाँच साल के बीच में हैं, मतलब तीन से पाँच साल के बच्चों के लिए अगर तीन साल तो तीन एम एल, चार साल तो चार एम एल, पाँच साल तो पाँच एम एल, दिन में दो बार सुबह शाम खाली पेट दीजिए। ये बहुत मीठी दवा है। और हाँ, अगर कोई शुगर पेशेंट है तो जॉन्डिला सिरप शुगर फ्री वाला ही यूज़ करें, क्योंकि नॉन जो नॉर्मल वाला आता है काफ़ी मीठा है। तो पाँच साल के बच्चों को पाँच एम एल सुबह और शाम दीजिए। पाँच साल से दस साल के बच्चों को भी पाँच एम एल सुबह और शाम दीजिए। दस साल से ऊपर वाले बच्चों को लगभग सात एम एल सुबह और शाम दीजिए। और पंद्रह साल से बड़े बच्चों को आठ एम एल सुबह शाम दीजिए, खाली पेट इसको देना है। और बड़ों को आठ एम एल सुबह शाम खाली पेट ही इसका उपयोग करना है। और बुज़ुर्गों को भी आठ एम एल सुबह शाम खाली पेट, खाना खाने के लगभग पंद्रह से बीस मिनट पहले इसका उपयोग करना है। इसका उपयोग करने से डाइजेशन इम्प्रूव होता है और लीवर का फंक्शन इम्प्रूव होता है और लीवर की प्रॉब्लम ठीक होती है। तो ये दवा बहुत ही इफेक्टिव है। ये दवा आपको होम्योपैथिक शॉप में आसानी से मिल जाएगी। टॉप टू में से दूसरी जो सिरप है वो है डाइजेस्टो सिरप, जो कि हैशलैब कंपनी की आती है। ये एसिडिटी के लिए बहुत अच्छी है। अगर आपको बहुत ज़्यादा डकारें आती हैं और आपको गैस बहुत ज़्यादा बनता है, यहाँ बहुत ज़्यादा जलता है, गले में हमेशा जलन महसूस होती है, पेट अच्छे से साफ नहीं होता है और पेट बहुत ज़्यादा फूला हुआ है, डाइजेस्टो एसिडिटी और गैस की प्रॉब्लम के लिए बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। इसमें homeopathic medicine nux vomica, China, hydrastis, carbo veg, zingiber, natrum carb, ocimum sanctum, lycopodium, allium sativa और मेंथा पिपरेटा, ये सभी मेडिसिन इसमें मिली हुई है। और जैसे ही आप मेडिसिन के बारे में पूरा जानना चाहते हैं तो इस पर भी मेरा वीडियो है, आपको अलग-अलग मेडिसिन के बारे में उस वीडियो में बताया। ये थोड़ा शॉर्ट वीडियो है, उसमें दो सिरप को आपको बताना है तो थोड़ा सा शॉर्ट में कि ये सभी जो मेडिसिन है वो एसिडिटी के लिए बहुत अच्छी हैं। और सभी मेडिसिन को अगर कॉम्बिनेशन देखेंगे तो एसिडिटी को इसमें मेनली प्रायोरिटी दी गई है। तो अगर आपको एसिडिटी की प्रॉब्लम है और आपको जलन बहुत ज़्यादा होती है, गैस बहुत ज़्यादा बनती है और डकारें बहुत ज़्यादा आती हैं, तो ये डाइजेस्टिव टॉनिक आपके लिए बहुत इफेक्टिव है। इसे बड़े यूज़ करें और लगभग आठ एम एल सुबह शाम इसे कभी भी ले सकते हैं, खाली पेट भी ले सकते हैं, खाना खाने के बाद भी ले सकते हैं। जब आपको एसिडिटी मिले तो एक ढक्कन इसको पी लीजिए, तुरंत आराम लग जाएगा। तो ये दवा बहुत ही इफेक्टिव है। ये दवा आपको होम्योपैथिक शॉप में आसानी से मिल जाएगी। ये भी लगभग जो स्मॉल पैकेज आता है इसका वो लगभग सौ एक सौ दस रुपये का आता है। डाइजेस्टोनिक ज़्यादातर एसिडिटी और गैस के लिए बहुत इफेक्टिव है और साथ ही साथ Jondila सिरप जो है वो अपच और लीवर संबंधित प्रॉब्लम, भूख ना लगना, बिल्कुल एपेटाइट बिल्कुल कम होना, कुछ भी थोड़ा खा लें तो आपको गैस बन जाए, बिल्कुल पेट भर जाए, तो Jondila बहुत अच्छी और इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। आशा करता हूँ कि आपको अच्छे से समझ में आ गया हो। और अगर आपको एसिडिटी की प्रॉब्लम है तो आपको डाइजेस्टो लेनी चाहिए। अगर आपको अपच, कॉन्स्टिपेशन, पेट बहुत जल्दी फूल जाता है, भूख बिल्कुल नहीं लगती है, IBS की समस्या है या जॉन्डिस की समस्या है, हेपेटाइटिस की समस्या है, लीवर फंक्शन आपका बहुत कम है, तो आपको Jondila यूज़ करनी चाहिए। और अगर एसिडिटी के साथ आपको पेट की समस्या भी है तो आपको डाइजेस्टो और Jondila दोनों ही यूज़ करनी चाहिए। दोनों शुगर फ्री में भी आती हैं, तो अगर आपको शुगर है, डायबिटीज़ है, तो आप प्लीज़ इसका शुगर फ्री फॉर्म ही यूज़ करिए, क्योंकि डाइजेस्टो भी मीठी है और Jondila तो बहुत ज़्यादा मीठी है। तो इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें। दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो के नीचे एक लाइक का बटन दिया गया है तो उसको दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। यहाँ पर एक रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन दिया गया तो उसको भी दबा दीजिए। उसके बगल में एक बेल आइकन है तो उसको भी दबा दीजिए। मैं ऐसे ही knowledgeable homeopathic related, disease related videos लाता रहता हूँ, तो उसको देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों नीचे एक शेयर की बटन दी गई तो ज़रूर इस वीडियो को शेयर करिएगा। नीचे कमेंट सेक्शन है, मैसेज ज़रूर करिएगा। इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद। Thank you so much.